CNET exam के लिए क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए और कौन कौन से documents लगेंगे, कितनी मिनिमम एज चाहिए, कौन कौन से सब्जेक्ट्स आपके होने चाहिए, क्या आप हिंदी मीडियम से हो तो ये एग्ज़ाम दे सकते हो, सारी बातें हम डिस्कस करेंगे एलिजिबिलिटी से रिलेटेड और डॉक्यूमेंट से रिलेटेड। सो चलो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो एंड डिस्कस करते हैं ये सारी details. Let's start. Hello everyone, welcome to Sparkup Classes, this is Suman Yadav. CNET exam के लिए अगर मैं documents की बात करूँ तो फॉर्म भरते वक्त क्या क्या आपको डॉक्यूमेंट लगेंगे ये आपको पहले से पता होना चाहिए। सिंपली आपका क्या लगता है, आपका फोटोग्राफ होना चाहिए, रिसेंट फोटोग्राफ, बहुत पुरानी फोटोग्राफ ना हो, मतलब तीन चार साल पुरानी हो ऐसा ना हो। अगर एक साल पुरानी है तो भी चल सकता है, लेकिन कोशिश करो कि नई फोटो आप अपलोड करो ताकि वो लोग आपको पहचान पाए, ठीक है, क्योंकि लाइव फोटोग्राफी होगी। लाइव फोटोग्राफी क्या होती है मैं समझाऊंगी अभी। देखो, आपको फोटोग्राफ लेनी है, लेकिन फोटोग्राफ में आपका बैकग्राउंड सफेद होना चाहिए, वाइट होना चाहिए। बैकग्राउंड कोई और कलर का है तो नहीं चलेगा। आपकी फोटो कलर्ड होने चाहिए लेकिन बैकग्राउंड आपका सफेद होना चाहिए, ठीक है, यानी कि आपके कपड़ों का कलर, आपके फेस का कलर दिखे, लेकिन बैकग्राउंड आपका क्या हो, सफेद हो। ब्लैक एंड व्हाइट फोटो मत खींच देना, ठीक है, बैकग्राउंड बस सफेद रखवाना। आप किसी भी फोटोग्राफर के पास जाओगे जहां से आप फोटो क्लिक कराते हो पासपोर्ट साइज, वहां ऐसा बोलोगे, वो क्लिक करके दे देंगे आपको, ठीक। नेक्स्ट नेक्स्ट आपको जरूरत पड़ेगी सिग्नेचर की। जब आप फॉर्म भरोगे तो आपको एक सादे पन्ने पे, वाइट पेज पे साइन करना होगा और साइन आपको ब्लैक डॉट पेन से ही करना है और कोई भी पेन नहीं चलेगा, ब्लैक डॉट पेन ही करना है, स्पेशली उन्होंने मेंशन करके रखा है ये चीज़, ठीक है। ये दो चीज़ लगेगी, प्लस आपके दोनों अंगूठे का निशान लगेगा, दोनों अंगूठे के निशान की जरूरत होगी। इसमें एक फॉर्म आपको भरना पड़ेगा, प्रिंट निकलवा के डाउनलोड करके उसे फिल करके तब अपलोड करना। ये थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है फॉर्म फिलिंग का, मैं जल्द ही फॉर्म फिलिंग पे वीडियो बनाऊंगी, आज ही आपको कोशिश करूंगी मैं वीडियो प्रोवाइड कर दूं, ठीक है। तो एक वेरिफिकेशन प्रोफार्मा उसमें डाउनलोड करना होता है, वो मैं बताऊंगी कैसे करना है। वेरिफिकेशन प्रोफार्मा डाउनलोड करने के बाद उसमें आपको अलग से फोटो चिपकानी होगी, ठीक है। डाउनलोड करके आपको प्रिंट आउट निकालना पड़ेगा। प्रिंट आउट निकालने के बाद आपको फोटो चिपकानी होगी, दोनों अंगूठे का निशान लगाना होगा लेफ्ट और राइट का। उसके बाद आपको अपना साइन करना होगा, प्लस उसमें अपने दो कोई आइडेंटिफिकेशन मार्क लिखने होंगे। जैसे मान लो मेरे हाथ पे छोटा सा तिल है, ठीक है, तो मैं उसमें लिखूंगी कि मेरा आइडेंटिफिकेशन है कि मेरे लेफ्ट हाथ में छोटा सा तिल है, उसमें आपको लिखना पड़ेगा। प्लस मैं लेफ्ट हाथ से लिखती हूँ, मैं लेफ्टी हूँ, तो मैं उसमें लिखूंगी कि मैं लेफ्टी हूँ, ओके, I am lefty, आपको लिखना पड़ेगा। कोई ना कोई दो आपको मार्क देना पड़ेगा अपने, ताकि एग्जाम के टाइम कोई चीटिंग ना कर सके, क्योंकि यूपी बोर्ड के एग्जाम में काफ़ी बार बहुत चीटिंग हो जाती है। यूपी के एग्जाम्स में, जो भी यूपी पुलिस के अभी एग्जाम निकले थी, बहुत पेपर ही लीक हो गया, तो इस तरह की कंडीशन काफ़ी देखने को मिलती है। इसलिए इस बार atal Bihari Vajpayee medical university ने ये वेरिफिकेशन प्रोफॉर्मा रिलीज करवाया है। इस बार चीटिंग का बिल्कुल सवाल ही नहीं होता, ठीक है।
तो मैं आपको एक बार समराइज कर देती हूँ। सिंपली आपको फोटो की ज़रूरत पड़ेगी वाइट बैकग्राउंड के साथ, प्लस आपको सिग्नेचर की ज़रूरत पड़ेगी जो आपने वाइट पेज पे किया होगा ब्लैक डॉट पेन से। इसके अलावा और कुछ भी ज़रूरत नहीं पड़ेगा। हाँ, अंगूठे का निशान की आपको ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। इसके अलावा आपको कुछ भी ज़रूरत नहीं पड़ेगा। आपको कोई कास्ट सर्टिफिकेट, कोई भी कुछ भी अपलोड करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन एक बात जान लो, अगर आप कास्ट सर्टिफिकेट सेलेक्ट कर रहे हो तो आपको एडमिशन के टाइम अपना कास्ट सर्टिफिकेट दिखाना पड़ेगा, वरना आपको एडमिशन नहीं दिया जाएगा। प्लस आपको डोमिसाइल भी दिखाना होगा, अपना जो डोमिसाइल है ना कि आप यहाँ के निवासी हो, वो आपको दिखाना पड़ेगा। या फिर अगर आप गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन ले रहे हो और, और आपके पास यूपी डोमिसाइल नहीं है तो आपको ये दिखाना पड़ेगा अपनी मार्कशीट में कि आपने इलेवेंथ और आपने टेंथ और ट्वेल्थ यूपी से ही किया है, तभी आप गवर्नमेंट कॉलेज के लिए एलिजिबल होगे। या तो डोमिसाइल दिखाओ या टेंथ और ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट यूपी के कॉलेज से दिखाओ, वरना आपको CNET में CNET में गवर्नमेंट कॉलेजेस में एडमिशन नहीं मिलेगा बीएससी नर्सिंग के लिए, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको तैयार रखनी पड़ेगी और ये आपको काउंसलिंग से पहले तक तैयार रखनी पड़ेगी, अदरवाइज आपका फिर नहीं हो पाएगा, ठीक है। आपको सिर्फ प्राइवेट में ही अलाउ किया जाएगा, गवर्नमेंट में अलाउ नहीं किया जाएगा अगर आपके पास ये चीज़ें नहीं है। प्लस कैटेगरी सर्टिफिकेट के लिए मैं बता दूं, 1 अप्रैल 2024 के बाद का ही कैटेगरी सर्टिफिकेट लगना है और आपका स्टेट का ही कैटेगरी सर्टिफिकेट लगेगा, सेंट्रल लेवल का नहीं। जैसे नीट के एग्जाम में, एम्स के एग्जाम में सेंट्रल लेवल का कैटेगरी सर्टिफिकेट लगता है, वैसे इसमें नहीं लगेगा, इसमें स्टेट का ही कैटेगरी सर्टिफिकेट लगाना है। यानी अगेन अगर आप दूसरे स्टेट से हो तो आपको कैटेगरी की छूट नहीं मिलने वाली है, ठीक है। आप इसी स्टेट के हो, उत्तर प्रदेश के हो, तभी आप कैटेगरी में छूट पा सकते हो, कैटेगरी सर्टिफिकेट स्टेट वाला बनवा के। आप दूसरे स्टेट के हो तो आपको कैटेगरी में कोई छूट नहीं मिलेगी, ओके। तो ये सारी बातें आई थिंक क्लियर है। एक बार अगेन मैं बता देती हूँ, फॉर्म भरते वक्त आपको सिर्फ तीन चीज़ों की ज़रूरत है, फोटोग्राफ, सिग्नेचर और थंब इम्प्रेशन। काउंसलिंग के टाइम आपको ज़रूरत पड़ेगी आपके कास्ट सर्टिफिकेट की। कास्ट सर्टिफिकेट मैं तो कहूँगी अभी से बनवा लो, ठीक है। 1 अप्रैल 2024 ओवर ही हो चुका है, अब बनवाओगे तो सही रहेगा, ठीक है। कास्ट सर्टिफिकेट की आपको ज़रूरत पड़ेगी, प्लस डोमिसाइल। डोमिसाइल बनने में भी टाइम लगता है, तो डोमिसाइल्स भी अभी से बनवा लो अगर आप श्योर हो इसमें आपको क्वालिफाई करना है तो, ठीक है। डोमिसाइल, डोमिसाइल नहीं है तो टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट, ओके। अच्छा, कुछ बच्चे कहेंगे हमारे पास तो हमने तो ट्वेल्थ पास किया ही नहीं, अभी हमारा रिजल्ट आया ही नहीं है। तो रिजल्ट आपका 31 दिसंबर तक, इस साल तक आपके पास टाइम है, 31 दिसंबर तक आराम से आपका रिजल्ट आ जाएगा, तब तक का रिजल्ट भी एक्सेप्टेबल है, ओके। ये सारी बात थी डॉक्यूमेंट से रिलेटेड। अब हम बात कर लेते हैं एलिजिबिलिटी की। एलिजिबिलिटी कम से कम आप 17 साल के होने चाहिए, मैक्सिमम कोई एज लिमिट नहीं है, कम से कम 17 साल होना चाहिए, ठीक है।
नेक्स्ट आपका फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी के टोटल आपके 45% आने चाहिए। समझाती हूँ कैसे। फिजिक्स का मार्क्स, बायोलॉजी का मार्क्स, केमिस्ट्री का मार्क्स, इन तीनों का मार्क्स जोड़ोगे, 100-100 नंबर का पेपर होता है तो डिवाइडेड बाई 100 करोगे, ठीक है। ऐसा नहीं कि टोटल मार्क्स में डिवाइड करने लगे सारे पांचों सब्जेक्ट के मार्क्स में, नहीं, इन्हीं तीन सब्जेक्ट के मार्क्स जोड़ोगे और इन्हीं तीन सब्जेक्ट के टोटल मार्क्स से डिवाइड करोगे, फिर अपना परसेंटेज निकालोगे। वो परसेंटेज आपका 45 से कम नहीं आना चाहिए अगर आप जनरल, ईडब्ल्यूएस या ओबीसी हो। अगर आप एससी एसटी हो तो 40% तक होना चाहिए कम से कम, ठीक है। फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी में सिर्फ इसी के परसेंटेज देखने हैं, इसी के टोटल मार्क्स को आपको काउंट करना है। ओके, नेक्स्ट आपके ट्वेल्थ में इंग्लिश होना ज़रूरी है और इंग्लिश में आप कम से कम पास होने चाहिए। आप ऐसा ना हो कि फेल हो, बाकी सब्जेक्ट में फेल हो कोई मैटर नहीं है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और इंग्लिश में फेल नहीं होना चाहिए। ओके।
अच्छा, कुछ बच्चे ये पूछते हैं कि अगर हमने एनआईओएस से पास किया हुआ है या फिर हमारा कंपार्टमेंट लग गया था, कंपार्टमेंट एग्ज़ाम दे करके हमने एक साल बाद पास किया है, तो क्या हम एलिजिबल हैं? तो हाँ, आप लोग भी बिल्कुल एलिजिबल हो और परसेंटेज क्राइटेरिया आप लोग के लिए भी सेम है कि जनरल, ईडब्ल्यूएस या ओबीसी हो तो आपका परसेंटेज 45% कम से कम होना चाहिए फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी मिला करके। और अगर आप एस सी एस टी हो या पी डब्ल्यू डी हो तो आपका कम से कम 40% होना चाहिए और आप लोग भी इंग्लिश में पास होने चाहिए। चाहे आपने एन आई ओ एस से किया हो या आपने कंपार्टमेंट लग गया है फिर आपने पास किया है, उससे कहीं कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। प्लस जो लोग शादीशुदा हैं, जो फीमेल शादीशुदा है वो भी पार्टिसिपेट कर सकती हैं, उसके लिए भी कहीं कोई दिक्कत नहीं है। लड़का हो या लड़की हो, दोनों लोग इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं, दोनों लोग एलिजिबल हैं। ओके,
तो इंग्लिश आपको आनी चाहिए थोड़ी बहुत। आप एग्जाम हिंदी और इंग्लिश दोनों में दे सकते हो। इस बार बाइलिंगुअल पेपर होने वाला है, ऑफलाइन पेपर होने वाला है। अगर आप हिंदी मीडियम सेलेक्ट कर रहे हो तो आपका पेपर हिंदी और इंग्लिश दोनों में आएगा, आसानी से आप सॉल्व कर पाओगे, ठीक है। तो ये सारी कुछ एलिजिबिलिटी की बात और डॉक्यूमेंट की बात थी। आई होप आपको समझ में आ गई होगी। कोई भी दिक्कत, कोई भी परेशानी होती है एग्जाम से रिलेटेड तो आप कमेंट्स में मेंशन करना। और फॉर्म फिलिंग से रिलेटेड अभी थोड़ी देर में मैं वीडियो अपलोड कर दूंगी, आप उसके लिए परेशान मत हो, आपको जल्द ही वीडियो मिल जाएगा। दरअसल मुझे ओटीपी की प्रॉब्लम हो रही थी क्योंकि वेबसाइट से जल्दी ओटीपी आ नहीं रहा था ईमेल पे, इसलिए मुझे थोड़ा डिले हुआ, अदरवाइज मैं कब का अपलोड कर दी होती। ओके, सो थोड़ा सा पेशेंस रखो, मैं आपको, अ, इन्फॉर्मेशन दे दूंगी। अभी आपके पास बहुत टाइम है, 29 मई तक टाइम है फॉर्म भरने का, जल्दीबाजी मत करो। Okay, so this is all about the video. Thank you so much for watching. Bye, take care.